हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JD taxation classes में। दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए हुए बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए ताकि जैसे ही हम कोई न्यू वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आपको मिल सके। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में सीखेंगे लाइव डेमो के साथ कैसे आप nil G S T R one and I F F return file कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने मंथली रिटर्न का ऑप्शन सेलेक्ट कर रखा है तो आपको G S T R one file करनी होती है और अगर आपने Quarterly रिटर्न का ऑप्शन सेलेक्ट कर रखा है तो आपको G S T R one I F F return file करनी होती है। तो चलिए फ्रेंड दोस्तों, देखते हैं एक बार कि आपको G S T R one nil किस कंडीशन में फाइल करनी होती है। When should file nil G S T R one और I F F. यहाँ पर आप देख सकते हैं nil G S T R one return should be filed by all registered tax payer when there are no sale or supply during the month or quarter. अगर आपने लास्ट मंथ या क्वार्टर में कोई भी सेल या सप्लाई नहीं करी है तो उस कंडीशन में एक रजिस्टर्ड टैक्स पेयर को nil G S T R one की Return file करनी पड़ती है। ऐसा नहीं है कि आपने कोई सप्लाई नहीं करी है तो आप Return file नहीं करेंगे, आपको Return file करनी पड़ेगी, पर उस कंडीशन में आपको nil G S T R one की Return file करनी पड़ेगी। सप्लाई आपकी टैक्सेबल सप्लाई भी हो सकती है, जीरो रेटेड भी हो सकती है और नील रेटेड भी हो सकती है और एग्जम्प्टेड भी हो सकती है। इस टाइप में से किसी भी टाइप की अगर आपने सप्लाई नहीं करी है तो भी आप G S T R one की Return file करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, GST के पोर्टल पर चलते हैं और देखते हैं कैसे आप पोर्टल पर G S T R one की Return को नील फाइल कर सकते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने यहाँ GST का पोर्टल ओपन कर रखा है। अब यहाँ पर राइट साइड में लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है, मैं यहाँ लॉगिन पर क्लिक करूँगा। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं अपना user name and password enter करूँगा। जैसे ही आप यूज़र एंड पासवर्ड एंटर करेंगे, नीचे आपके सामने कैप्चा कोड का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे कैप्चा कोड एंटर करना है और उसके बाद लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपका GST का पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहाँ पे अगर कोई ऐसा इस टाइप का मैसेज आता है आधार वेरिफिकेशन के लिए तो इसे आप रिमाइंड मी लेटर कर देंगे। और उसके बाद यहाँ पर ऊपर आप देखेंगे यहाँ सर्विस का टैब आ रहा है। सर्विसेज के टैब के अंदर रिटर्न्स का ऑप्शन है और रिटर्न्स के अंदर आपको रिटर्न्स डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप रिटर्न डैशबोर्ड पर क्लिक करेंगे आपके सामने रिटर्न डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पे पहले आपको दिखाएगा फाइनेंशियल ईयर, जिस फाइनेंशियल ईयर की आप रिटर्न फाइल करना चाहते हैं। जैसा कि अभी फाइनेंशियल ईयर 2021-22 चल रहा है तो यहाँ पे 21-22 रहने दूंगा मैं यहाँ से। और यहाँ पे क्वार्टर सेलेक्ट कर सकते हैं, अभी फर्स्ट क्वार्टर ही चल रहा है। और यहाँ पे पीरियड, आप कौन से मंथ की रिटर्न फाइल करना चाहते हैं, चाहे आपकी रिटर्न IFF वाली हो या फिर GSTR-1 की हो। तो यहाँ से हम अप्रैल सेलेक्ट कर लेंगे क्योंकि मुझे भी अप्रैल की रिटर्न फाइल करनी है। अब यहाँ पर सर्च पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सर्च पर क्लिक करेंगे आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने GST की रिटर्न्स ओपन हो गई है, GSTR-1, GSTR 2A, 2B and GSTR 3B। अभी हमने GSTR-1 की रिटर्न फाइल करनी है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर GSTR-1 पर जाकर यहाँ नीचे दे रखा है प्रिपेयर ऑनलाइन, इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आपने प्रिपेयर ऑनलाइन पर क्लिक किया, यहाँ पे आपके सामने GSTR-1 की रिटर्न ओपन हो गई है। यहाँ ऊपर आप देख सकते हैं GSTR-1 लिखा हुआ है। यहाँ पर आपकी कंपनी की डिटेल दिखा रहा है, यहाँ पे GST नंबर, यहाँ फाइनेंशियल ईयर और यहाँ पर आपकी कंपनी का नेम और ये स्टेटस आपके रिटर्न का दिखा रहा है। अभी हम रिटर्न फाइल करने जा रहे हैं, अभी हमने फाइल नहीं करी है, तो यहाँ पे नोट फाइल दिखा रहा है, यहाँ पे ड्यू डेट शो करेगा और यहाँ पे पीरियड कौन से मंथ की आप रिटर्न फाइल करने जा रहे हैं। नीचे बॉक्सेस दे रखे हैं, इसमें अलग अलग डिटेल्स आती हैं, पर अभी आप नील की रिटर्न फाइल कर रहे हैं तो यहाँ पर अभी आपको किसी में भी कुछ भी चेंजेस नहीं करने हैं। आप लास्ट में आ जाएंगे, लास्ट में सबसे नीचे आके यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपके पास जनरेट GSTR-1 summary, इस पर क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने एक मैसेज आ रहा है, generate GSTR-1 summary process in entitled, please recheck after 1 minute. ये हमें बता रहा है कि हमें एक मिनट बाद चेक करना है। अब हम एक मिनट बाद क्या करेंगे, यहाँ से रिफ़्रेश करेंगे। जब यहाँ से हम रिफ़्रेश करेंगे तो यहाँ पर नीचे अभी जैसे आप देख सकते हैं सबमिट वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है और यहाँ पर सबमिट के साथ एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है रीसेट का। तो इन दोनों के बीच में एक प्रीव्यू का ऑप्शन भी यहाँ पर नया शो हो जाएगा, प्रीव्यू का एक बटन आ जाएगा। उस टाइम पर हम इस रिटर्न को सबमिट कर सकते हैं। तो चलिए एक मिनट का वेट करते हैं, उसके बाद यहाँ से ऊपर आके हम इसे रिफ़्रेश करेंगे। एक मिनट के बाद या फिर 2-3 मिनट बाद आपको यहाँ पे रिफ़्रेश बटन पर क्लिक करना है और रिफ़्रेश बटन पर क्लिक करके आपको लास्ट में सबसे नीचे आना है और यहाँ पे अब आप देख सकते हैं रीसेट के साथ एक प्रीव्यू का भी ऑप्शन यहाँ पर आ गया है और प्रीव्यू के साथ यहाँ पे सबमिट का बटन दिखा रहा है। अभी भी ये सबमिट का बटन अनेबल नहीं हुआ है, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे टिक लगाना है। जैसे ही आप टिक लगाएंगे यहाँ पे सबमिट का बटन अनेबल हो जाएगा। अब आपको सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक मैसेज आएगा, you are about to submit GSTR-1, would you like to proceed, no change can be made in this return after submitting. ये आपको बता रहा है कि क्या आप इस रिटर्न को प्रोसीड करना चाहते हैं, क्योंकि आप एक बार प्रोसीड कर देंगे तो उसके बाद आप इस रिटर्न में GSTR-1 के रिटर्न में सबमिट करने के बाद कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते हैं। तो हमें प्रोसीड करना है, हमने कोई भी चेंजेस नहीं करने हैं, तो हम यहाँ से प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे यहाँ पे एक मैसेज और शो करेगा, you submit request has been received, please check the status in some time, कि आपकी सबमिट की रिक्वेस्ट रिसीव हो गई है, कुछ टाइम बाद आप इसे चेक कीजिए। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर रिफ्रेश बटन पर एक बार क्लिक करना है और फिर लास्ट में नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपके सामने एक ऑप्शन आ रहा है फाइल रिटर्न का, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप फाइल रिटर्न पर क्लिक करेंगे, अभी आप देख सकते हैं ऊपर आपके सामने एक एरर शो हो रही है। ये एरर इसलिए शो हो रही है क्योंकि समरी को सबमिट होने में थोड़ा वक्त लगता है। तो आपको क्या करना है, चार से पाँच मिनट बाद दोबारा रिफ्रेश बटन पर क्लिक करना है। जब आप क्लिक करेंगे दोबारा तो यहाँ पर ये जो टिक लगाने का ऑप्शन है ये यहाँ पे अनेबल हो जाएगा, जो भी डिसेबल है। उसके बाद आप अपनी रिटर्न को ईवीसी से या फिर आपकी कोई कंपनी है तो आप उससे डीएससी से रिटर्न को सबमिट कर सकते हैं। तो चलिए पाँच दस मिनट का वेट करते हैं। फ्रेंड्स, लगभग पाँच दस मिनट हो चुके हैं। अब एक बार फिर से रिफ्रेश बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे हमने रिफ्रेश बटन पर क्लिक किया, यहाँ पर टिक लगाने का ऑप्शन अनेबल हो गया। यहाँ पर अब हम टिक लगाएंगे और टिक लगाने के बाद नीचे हमारे पास ऑप्शन आ जाएगा अथोराइज सिग्नेचरी का। यहाँ से हमें अथोराइज सिग्नेचरी सेलेक्ट करना है। आपकी कंपनी का या फिर प्रोप्राइटरशिप कंपनी, किसी भी टाइप की कंपनी है उसमें जो भी आपका अथोराइज सिग्नेचरी है, जैसे यहाँ पे यहाँ से मैंने अथोराइज सिग्नेचरी सेलेक्ट किया। उसके बाद यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन आ रहे हैं, एक डीएससी का, अगर आपके पास डिजिटल सिग्नेचर है या फिर आपकी कंपनी है तो आपके डिजिटल सिग्नेचर से ही रिटर्न वेरीफाई होती है, तो उस कंडीशन में आप डीएससी सेलेक्ट करेंगे। अदरवाइज़ अगर आपकी प्रोप्राइटरशिप कंपनी है, इंडिविजुअल है आप, तो यहाँ पे ईवीसी पे क्लिक करेंगे। जैसे मेरी प्रोप्राइटरशिप कंपनी है तो मैं यहाँ ईवीसी पे क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ऊपर एक मैसेज आ रहा है कि one time OTP mail ID पर और मोबाइल नंबर पर सेंड हो गया है। अब हमें क्या करना है, अपनी मेल आईडी चेक करनी है जहाँ पे हमारे पास ओटीपी रिसीव हुआ होगा। तो चलिए मैं एक बार अपनी मेल आईडी पे जाके ओटीपी चेक कर लेता हूँ। यहाँ से मैं अपनी मेल आईडी ओपन कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पे मेल आईडी पर एक ओटीपी आया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मेल ओपन हो गई है। यहाँ पर एक ओटीपी आया है, इसको कॉपी कर लेंगे या फिर मैनुअली भी नोट कर सकते हैं। उसके बाद जीएसटी की साइट पर आएंगे और यहाँ पर ओटीपी को पेस्ट कर देंगे, या फिर आपने मैनुअली नोट किया है तो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से वेरीफाई पर क्लिक करना है आपको। जैसे आप वेरीफाई पर जैसे ही आपने वेरीफाई पर क्लिक किया, यहाँ ऊपर आपके सामने एक मैसेज आ गया है, G S T R one of G S T आपका जी एस टी नंबर दिखा रहा है, for the return period April 2021-22 has been successfully filed. ये बता रहा है कि आपकी जो रिटर्न है वो सक्सेसफुली फाइल हो गई है। इसका आपको एक ए आर एन नंबर भी शो कर रहा है यहाँ पर। ये ए आर एन नंबर आपकी मेल आईडी पर भी आ जाएगा और आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भी आ जाएगा।
तो फ्रेंड्स, ऐसे आपको GSTR-1 की या फिर IFF की रिटर्न फाइल करनी होती है अगर आप Nil Return filing करना चाहते हैं। अगर आप देखना चाहते हैं कि आपकी रिटर्न फाइल हुई या नहीं हुई है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्विसेज में जाना है दोबारा से और रिटर्न्स में जाना है और यहाँ से डैशबोर्ड पर क्लिक करना है, रिटर्न्स डैशबोर्ड। जैसे ही आप रिटर्न डैशबोर्ड पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपके सामने डैशबोर्ड ओपन हो गया। यहाँ से फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से क्वार्टर कौन सा क्वार्टर है और यहाँ से मंथ सेलेक्ट करेंगे, जैसे मैं अप्रैल कर रहा हूँ, और सर्च पर क्लिक करेंगे। सर्च पर क्लिक करने के बाद नीचे आएंगे, सारी रिटर्न शो कर रहा है GSTR-1, GSTR 2A, 2B and GSTR 3B। यहाँ पर GSTR-1 में आप देख सकते हैं स्टेटस में फाइल्ड लिखा हुआ आ रहा है, यानी कि आपकी GSTR की रिटर्न फाइल हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपने सीखा कि आप कैसे Nil GSTR-1 को फाइल कर सकते हैं, चाहे आपकी GSTR-1 monthly हो या फिर IFF return हो आपकी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए।